नमस्कार एक दुखत कबर और दुखत कबर जो की डोडा से आ रहे है अज फिर सेना का नुकसान हुआ है देश का नुकसान है देशवासियों का नुकसान हुआ है पूरी खबर क्या है वो आपके समक्षब रखना चाहेंगे बताना चाहेंगे जमुकश्मीर के डोडा में आत देश का नुकसान है, देशवासियों का नुकसान हुआ है, बताना चाहिए जब मुकश्मीर के डोड़ा जिले में अतंगवादियों के साथ रातरी काली यनि के मुटबेड के दुरान गंबी रुप से गायल हुए एक अधिकारी समेत चार सेना कर्मियों की मंगलवार यनि र अधिकारी एक पुलीस कर्मी सेंट पांच यानी के सुरक्षा कर्मी गंबी रुप से घायल हो गए थे इन में से चारों सेना कर्मियों की फिलाल वो वीजगती को प्राप्त हो गए हैं जबके एक पुलीस कर्मी जिंदगी और मोत की लड़ाई लड़ रहे हैं अधिकारी ने बताया कि मुटबेड तब शुरू ही जब राश्ट्रे राइफल और पुलीस के विशेश अभियान समू यानि एसो जी के जवानों ने कल शाम यानि के सोंवार शाम करीब साथ बज़कर 45 मिनट पर यानि के देशावन शितर के धारी गेट उराबागी में कासो गेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया और आप जानते हैं जब भी हमारी सेना तलाशी अभियान जारू करती है यान अतंकियों को ढूडने की कोशिश करती है ये कायर अतंकी जो शुपकार आगे से यानि गोलाबारी करते हैं और बतना चाहेंगे जब 20 मिनट से अधिक समय तक चली गोलाबारी में एक अधिकारी और एक पुलीस कर्मी से चार सेना कर्मी घायल हुए थे और साथी तो उन्होंने बताया कि शेतरवे अतंगवादियों के खिलाफ अभियान जारी है और वहीं पर अगर बतारा चाहेंगे आपको डोडा जमुसंभा के उन गने जंगलों वाले पहाड़ी जिलों में से एक है जहां माना जाता है कि अतंगवादी रन निती जो है उस पर काम कर रहे हैं बारती सेना ने कहा कि अतिरिक सेनों को कुछ शेतर में भेज दिया गया है और तता अंतिन रिपोर्ड मिलने तक अभियान जारी रहेगा पर फि अपसान आप खुछ समझ सकते हैं आज भी हमने अपने चार वीर युद्धाओं को खोया है हम दिल से उन्हें शरधाजली अर्पित करते हैं हम दिल से उन्हें सल्यूट करते हैं जो देश के लिए ने स्वार्थ होकर अपने प्रानों की आहोती लगा देते हैं और बताना यह कुछ देर की गोलाबारी के बाद अक्तावादियों में भागने की कोशिच की लेकिन एक इद्गारी के नेतत्व में भादर सेना के चुनोती पुरी लाके और घरें जंगलों के बावजूत उनका पीछा किया जिसके बाद रात करीब 9 बजे जंगल में फिर से गोलाब बारी शुरू हो गए सब बताना जाएंगे वाइट्स नाइट्स कोर से ने सोंवा रात एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि विशेश कूपिया जानकारी के अधार पर भारती सेना और जेकेपी द्वारा डोडा के उतर में उतर में जनरल यानि शेतर में एक सयूगत अभियान जारी किया गया और बताना है कि आज रात लगबंगयानी के 9 बजे कल की अगर बात करें 9 बजे अतंगवादियों के साथ संपर्क सापी तवा जिसके बाद भारी गोला बारी शुरू होगी और बताना है कि वाइट नाइट्स कोर ने कहा कि प्रारंबिक रिपोर्ट में पत कर समा चाह रहा है वाके यह आतंग कायर आतंगवादी कब तक इस तरह के छुप छुप कर यहां इस तरह से जंगलों में छुप कर यहां स्थानी लोगों की मदद से इन्हें शल्टर मिलता रहेगा और यह तबाही का मनजर के लिए त्यारी करते रहेंगे पर वहीं पर आतंग्यों का सरवनाश करना है और होना भी चाहिए और आप लोग भी जो हमें देख रहे हैं वो प्रातना कीजिए कि हमारी सेना इन आतंग्यों का सरवनाश करकर ही दमले और हमारी सेना का कोई नुकसान नहीं हो जब भी इस तरह की खबर आती है और पूछिए उन माओं क जिन माताओं ने अपने बच्चे जो आपने ऐसे सपूत जो हैं देश की सेवा के लिए भेजे हैं और आज उनके सपूतों ने यानि देश के लिए अपने प्रानों की आहुती लगा दी उनके परिवार में क्या हुआ होगा आप खुछ सुची ये सिरफ उसी परिवार का नुकसान ही बलके पुरे देश का नुकसान है हमारा नुकसान है आप सब का नुकसान है क्योंकि यही लोग है यही सेना है हमारी जो सरहदों पर खड़ी है अपने देश की रक्षा के लिए जो अतंगवाद के सामने सीनाताने खड़ी है और उसी के चलते हम अपने घरों मे चैन और बिफिक्री की नींत होते हैं और फिलाल ये कहेंगे बड़ा ही नुकसान है आप लोग भी जो हमें देख रहे हैं जरूर कमेंट बाक्स में उन शान्ती लिखेगा इन चार वीर योधाओं के लिए हम भी दिल से शरधांजली देते हैं प्रातना करते हैं बगवान इनकी आत्मा को शान्ती दे इनके परिवार को इस गम से लड़ने की शक्ति और ता कर दे और हमारी सेना को पुलीस को इतना बल दे इतना बल दे कि इन अतंक्यों को नस्तो नाबूद कर दे फिलाल हम भी कहेंगे कि दिल में दुख लेकर आंकों में आंसू लेकर क्योंकि तकलीफ होती है जब इस तरह की खबर आती है एक सेना के एक जवान हमारे लिए बेशकीमती है आप भी समझते हैं हम भी समझते हैं पर इन कायर अतंक्यों का क्या करें के घर का भेदी लंका डाय हमारे कुछ की अपने ही लोग हैं जो ऐसे कायरों को समर्थन देते हैं ऐसे कायरों को शल्टर देते हैं जो इने हमारे ही जब मुझ को महुल खराब करने का लगातार ये परियास कर रहे हैं फिलाल उन लोगों के भी खार नहीं जो इनके खैर क्वा होंगे याने शल्टर देते होंगे उने भी अब हमारे पुलीज या कानून के दारे में ला जाओं उन पर भी उसी तरह से शिकंजा कसा जाएगा फिलाल पूछताश भी लोगों से जारी लगातार इस पर अभ्यान चल रहा है कि zero tolerance for terrorism पर फिलाल ये जुरूर कहेंगे नुक ये जब येवर।